Hello friends, welcome to ixambee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और आप ये थंबनेल देख ही रहे हैं, यहाँ पर है breaking news RBI Grade B 2022 का। मैं आपको एग्जाम डेट्स बताने वाला हूँ और वो टेंटेटिव होगा, टेंटेटिव डेट होगा एंड एग्जैक्ट डेट नहीं पता है, मैं आपको वीक यहाँ पर बताने वाला हूँ। और आपको पता है लास्ट ईयर आरबीआई ने ये डिसीजन लिया था कि जो सीएसजी है, यानी कि कंबाइंड सीनियरिटी ग्रुप जो है, तो वो अभी अलग अलग एग्जाम लेने वाले, यानी कि अभी पहले DEPR, DSIM and जर्नलिस्ट का जो एग्जाम होता था एक ही notification में होता था, लेकिन इस बार जो है वो DEPR, DSIM का अलग होने वाला है एंड जो RBI Grade B जर्नलिस्ट है उसका अलग होने वाला है। तो अभी ये काफ़ी अच्छा न्यूज़ है आप सबके लिए जो आप प्रिपरेशन कर रहे हैं RBI Grade B का, काफ़ी टाइम से प्रिपरेशन की कर रहे हैं। नियर अबाउट अभी एक साल हो गया, मुझे पता है कि लास्ट टाइम जनवरी के लास्ट वीक में ये notification आया था, तो अभी एक साल इसको हो चुका है। तो अभी हम देखते हैं। और पहले जो है वो एग्ज़ाम है वो DEPR जो है, DEPR यानी कि department of economic and policy research, and second जो है DSIM यानी कि department of statistics and information management, इसका एग्ज़ाम पहले होगा एंड उसके बाद फिर सेकंड लॉट में आपका RBI Grade B जर्नलिस्ट का एग्ज़ाम होगा। तो चलिए एग्ज़ाम के डेट्स देख लेते हैं कि जो फेज़ वन एग्ज़ाम है DEPR एंड DSIM का, वो होने वाला है आपका मार्च के लास्ट वीक में। ठीक है, लास्ट वीक में तो एक दो डेट आगे पीछे हो सकता है। अभी सैटरडे, कभी कभी फ्राइडे होता है, कभी कभी सैटरडे होता है, कभी संडे होता है एग्जाम। तो आप एक लास्ट वीक पकड़ लीजिए कि इसी में वो एग्जाम होगा। एंड इसका जो फेज टू है वो होगा अप्रैल के थर्ड वीक में, यानी कि उन्होंने बहुत ही कम टाइम आपको प्रिपरेशन के लिए दिया है नेक्स्ट नेक्स्ट लेवल का। तो चलो अभी आते हैं, आप जिसके लिए वेट कर रहे हैं वो एग्जाम डेट हम देखते हैं, वो है RBI Grade B जर्नलिस्ट का। तो ये है RBI Grade B जर्नलिस्ट के टेंटेटिव डेट्स। वो है आपका RBI Grade B का जो फेज वन एग्जाम है अप्रैल के सेकंड वीक में होगा, फ्राइडे, सैटरडे या संडे में। एंड फेज टू जो एग्जाम है वो होगा मई के थर्ड वीक में। तो जनरली अगर आप देखेंगे पहले बहुत दो तीन एग्जाम से वो सिर्फ तीन वीक्स का टाइम दे, देते थे पहले, यानी कि नियर अबाउट आपको 20 से 21 दिन मिलते थे फेज़ वन के बाद फेज़ टू के लिए। लेकिन अभी उन्होंने थोड़ा सा ज़्यादा टाइम दिया, नियर अबाउट थर्टी थर्टी फाइव डेज है। तो ये डेट्स का आप आ, मतलब दिमाग में बिठा दीजिए और इसके आ, मतलब थ्रू प्लानिंग आप चालू कर दीजिए। तो अभी इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहली बात जो है वो है आपको ixambee के वेबसाइट पे जाना है और यहाँ पर आप देखिए प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर्स है वो आप देख लीजिए। हमारे यहाँ पे प्रीवियस सिक्स ईयर के क्वेश्चन पेपर्स है, फेज़ वन के है, फेज़ टू के है, वो आप देख लीजिए। और उससे आपको एक थोड़ा सा अंदाज़ा आएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि पिछले छः साल में कुछ पेपर बहुत ईजी था, जैसे 2019 का जो पेपर था काफ़ी इजी पेपर आया था, 2021 का पेपर काफ़ी डिफिकल्ट था। अगर आप प्रीवियस सिक्स ईयर के क्वेश्चन पेपर देख लेंगे तो आपको इससे एक अंदाजा आएगा कि किस रेंज में क्वेश्चन आ सकते हैं। और दूसरी बात आप ये कह सकते हैं कि हमारे यहाँ पे जो free mock test है, free mock test भी काफ़ी सारे अवेलेबल है, तो आप यहीं से भी एग्जाम की प्रैक्टिस कर सकते हैं। एक्चुअली प्रिपरेशन कैसे करना है, आ, कौन से सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है, इसके बारे में मैं डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। लेकिन यहाँ से मैं आपको बस यही इन्फॉर्मेशन देना चाहता था कि notification कब आएगा। जैसे मान लीजिए इसके 40 टू 45 डेज पहले notification आ सकता है, ये एग्जाम के डेट के हिसाब से। तो अभी आ, हमारे यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि RBI Grade B के ixambee के प्लेटफॉर्म पे हम तीन कोर्सेज चलाते हैं। एक है आपका कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स, दूसरा है एक्सक्लूसिव, जहां पर वन ऑन वन गाइडेंस होता है, यानी कि आपको इंडिविजुअली गाइड किया जाता है। एंड अभी हमने एक रिसेंटली एक्सट्रीम बी नाम का कोर्स लॉन्च किया है, जो एक्चुअली रेसिडेंशियल कोर्स होने वाला है। ठीक है, एक्चुअली हमने प्रेडिक्ट नहीं किया था कि एग्जाम इतनी जल्दी होगा, लेकिन अप्रैल में एग्जाम है तो हम मार्च के फर्स्ट वीक में ये कोर्स करने का ट्राई करेंगे। यहाँ पर मैंने वेबसाइट दिया है, यहाँ पर मैंने नंबर भी दिया है, यहाँ पर आप कॉल करके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो बस आज मेरी तरफ से इतना ही था। आपको मुझे आपको एग्ज़ाम के डेट्स के बारे में एक आइडिया देना था। ये टेंटेटिव डेट है, आप आपके डायरी में नोट डाउन कीजिए और इसके हिसाब से आपका प्लानिंग चालू कर दीजिए। Thank you, all the best for your preparation and your studies.